अज हम बनाने वाले हैं सत्तू की कचोड़ी, लिट्टी और पराधे इसके लिए मेरे पास सत्तू नहीं है लेकिन मेरे पास यह चने हैं जो कि मार्केट में एजी ली अवेलेबल होते हैं यह भिले होए चने होते हैं यह बिल्कुल ऐसे होते दिखने में इसको आप भूजा भी यूज़ करते हैं तो अगर आपकी घर में पाउडर्ड सत्तू नहीं है तो आप यह वाले चने ले सत्ते हैं और इसको आप मिक्सर में पीस लीज़े फिर आपके घर में अवेलेबन हो जाएगा एकदम प्यावर सत्तू ऐसे आप मार्केट से अगर सत् अगर आपको घर में प्यावर सत्तू चाहिए तो मैं तो आपको यही रेकमेंड करूंगी कि आप चने को भून लीजिए घर पे या फिर मार्केट में इस तरीके के भूने होई चने आते हैं उसको आप यूज़ कीजिए इसको आपको मिक्सर में पीस लेना है और यह आपक और यह बहुत ही फाइन पाउडर बना है अब हमारे यह पीय।술 निकाल लिया है अब से लुचिया चुब में इंगिया में युज़ प्यास लिया है तो सबसे पहले हम इंविडियांस को अच्छे से द्वोकर साफ करके अच्छे से कट कर लेते हैं चॉप कर लेते हैं हमको चॉपिंग बिल्कुल नहीं करना है या तो आप चाकु से अच्छे से पतला पतला स्लाइस कीजिए या फिर आप चॉपर में भी उसको कर सते हैं कि अच्छी पर लेसं का जो अच्छे से सल्विरस का लिए यह निकाल दिया है अब हम इसमें नम्मक, खंदी और अजवाइन इसको अच्छे से डाल देंगे इसको हम इस तरीके से वैस कर लेंगे, चाकि हमारा प्याज जो है थोड़ा सा नम्मक के वज़े से सॉफ्ट हो जाए तो यह हमारा अच्छे से मैश हो गया है, अब हम इसमें जो हमारा सत्टू था पाउदर इसको हम मिलाएंगे, जितना भी आपको बनाना है आप उतना पालक है सब्कांता है नवमक के शर्मकाल सब्सक्राइब के शाइब मेंगें अगर तो ब्रूड़ के टूर्ड़ कीशित करें तो अगाने तो यहादा थो तो यह थोगा रहता है तो फिर वह नीम्बू से थोगा से बैलन्स हो जाएगा अब इस टाइम पर हम इसमें चुरमारा निम्बू है उसको हम स्क्वीज कर लेंगे निम्बू से बहुत अच्छा प्लेवर राता है खट्टापन का तो अगर निम्बू है तो आप जरूर आट केज़े इसको भी हम मिक्स कर लेंगे अगर आपके पास निम्बू नहीं है और अगर आपके पास मिर्ची का अचार है तो आप मिर्ची का अचार का मसाला और उसका जो तेल होता है वो आप डालिये उससे और जादा फ्लेवर बढ़ जाता है किसी भी मिर्ची का अगर जो मसाला होता है अंदर का वो यूज कर सकते आण चार नाट हम आपके पास आम का अचार है उसका भी मसाला या उसका भी आप तेल यूज़ कर सकते हैं और जादा बढ़ जाता है अब हम इसेें एक चमच के तियल कि गरीब सर्सो का तेल डाले गारें और चममच के करीब आपके तैल डालें हो इसको भी हम अच्छे से कर सर्सो के तेल से बहुत अच्छा फ्लेवर इक आता है सर्सो का जो मिश्रन होता है वह और ज्यादा टेस्टी हो जाता है यह हमारा फिलिंग रेडी है इसमें आप चाहिए तो अगर आपके पास फ्रेश धनिया पता है तो आप उसको भी मिक्स कर सकते हैं अभी मेरे पास फ्रे थोड़ा सा टेस्ट कर लीजी हाथ में लेके यह बिल्कुल पॉफेक्ट बना है पॉफेक्ट है नमक भी बहुत सही है निम्गु का भी बहुत अच्छा खटा पना रहा है अब हम इसको पांच मिनिट रेस्ट करने के लिए रगतेते हैं तब तक हम हमारे आटे का दो लगा अच्छा गूत लेंगे जैसे आप नॉर्मल रोटी बेलते हैं उसी तरीके का दो चाहिए नहीं टाइट और नहीं बिल्कुल धीला एकदब मीडियम होना चाहिए इसको भी हम पांच से दस में ड्रेंस करने के छोड़ देते हैं इसके बाद भी हम पराठा बनाने की तयारी दो थे खोड़ देते हैं तो उसे क्या होता है कि हमारी जो रोटी होती है वह बहुतalinहीं हुए कि सॉफ्ट और भलोड़ की बनती हैं तो यह हमारा आट अ चम आ यो है अब बिल्कुल रेडि हैं म सुझे है अब हम्साथिके पाराड़ा के यह हम पहले उसके यह एक हम पहले इस तरीके से हम लोई तोड़ लेंगे इस तरीके से हम लोई तोड़ लेंगे इसको हम रख देंगे अब हमने एक लोई दिया है इसको हम अगर आपके हाथ में आठाची पक रहा है तो आप इसमें थोड़ा से ड्राए आठा ले लिजे और इस तरीके से फिरा इसको बोल कीज ऐसा कटोरी बनाने के बाद में आपको सत्तु में से थोड़ा सा सत्तु बिलीना है पिर हम इसकुछ तरीके से बंद करने के श्री करने के अगर एक्स्ट्रा अटा है उसको सिंका दीजिए इसे को बना लेंगे और फिर इसमें आठा लगा के इस तरीकी से आठा लगा के हम इसको बेल लेंगे इधर में तबाप इठा लिया है कला लेंगे य। आपको बताती हूँ कि कचोड़ी आप कैसे बनाओगे सत्तु का तो सेम ही प्रोसेस है इसको आपने लोई लिया इस तरीके से आप कचोड़ी करूंग तरेंगे यह हमारा पराठा हम रेडी है कचोड़ी के लिए इस तरीके से लिए है और इसमें हम सब्सका फिलिंग डालेंगे इसमें हम जादा भी फिलिंग डाल सकते हैं क्योंकि हमको बेलना नहीं है इसको हम इस तरीके से आप कर देंगे एक्स्ट्रा आटा निकाल देंगे और इस तरीके से हमारा कचोड़ी का शेफ हम दे लिया है इस तरीके से हम दबा देंगे इसको हमारा कचोड़ी के लिए रेडी है इसी तरीके से हम दूसरा भी कचोड़ी बना लेंगे यहां पे ती पर इस तरीके से कम आच पर मीजमी स्पून शेक लेंगे और इतुनों साइट अच्छ से सिख जाएगा हम इसमें तेल का यूज नहीं करेंगे क्योंकि कचौरी है तो इसको हम सिफ सेकेंगे और फिर हम लिप्राइ करेंगे लास्ट वे तो अगर आप इस तरीके से सेकेंगे तो कम ओइल लगता है जब आप इप्राइ करते हो तो मारे कचौरी को तबा से सेक लिया है और मेरे पास इतना फिलिंग बच गया है जिसको मैं तल भी यूज कर सकती हो तो इसको मैं फ्रिज मेर दूंगी और इस कचौरी को अब मैं डीप्राइ करूँगी मैं यहां पर बना लिया है यह सत्तू का पराधा इसको तो के लिखाते हूं यह बिल्कुल सॉफ्ट बना है और इसके अंदर के फिलिंग देखिए यह एक दम प्योर सत्तू जो आप घर में बनाया है आपने इस तरीकी सा बना सकते हैं और यह मैंने जो सत्तू के कचौरी ब अब बना सकते हैं और यह एक दिन तक पूर जाता है तो जली में भी आप इसको यूज कर सकते हैं तो फ्रेंट्स प्लीज मेरे वीडियो को आप जरूर देखिए लाइक कीजिये और मेरे रेसिपी इसको प्राइब कीजिए अगर मेरे रेसिपी आपको अच्छे लगे तो आप मुझे कॉमेंट करके भी बता सकते हैं फीडबैक दे सकते हैं यह मेरा न्यू चैनल है तो प्लीज सपोर्ट कीजिए और मेरे वीडियो उसको जादर से जादर शेयर कीजिए लाइक कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प कि अपूर्टी थे केर भाइ